हेलो गाइस, welcome और आपका स्वागत है हमारे चैनल Knowledge Factory में। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ, और ये एक बहुत ही कॉमन सा टॉपिक भी है। हम इंडिया के लोग जब भी हमें कोई मेडिसिन डॉक्टर प्रिस्क्राइब करता है या फिर हम केमिस्ट की शॉप से उसको ख़रीद के लाते हैं, तो हम सिंपली जो भी हमारे पास लिक्विड पदार्थ हो, चाहे वो फ्रूट जूस हो, चाहे फिर वो दूध हो, चाहे फिर वो पानी हो, हम सिंपली उसके साथ उस दवाई को ले लेते हैं। मगर आपको ऐसा नहीं करना है। इसी डाउट को हम क्लियर करेंगे इस वीडियो में। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसी कुछ मेडिसिन के बारे में जो आपको कभी भी दूध के साथ नहीं लेनी है और ना ही दूध से बने हुए प्रोडक्ट्स के साथ लेनी है। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले नंबर पे है हमारे पास एंटीबायोटिक्स। तो एंटीबायोटिक्स में हम ले रहे हैं टेट्रासाइक्लिन और डॉक्सीसाइक्लिन। तो टेट्रासाइक्लिन और डॉक्सीसाइक्लिन किस तरह की पैकेजिंग में आते हैं वो देखेंगे सबसे पहले। तो यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो टेट्रासाइक्लिन है वो यहाँ पे ये पैकेजिंग में आती है, ये भी पैकेजिंग टेट्रासाइक्लिन, टेट्रासाइक्लिन की है और ये भी टेट्रासाइक्लिन की है। वैसे अगर डॉक्सीसाइक्लिन की बात करें तो इस टाइप की पैकेजिंग में आपको डॉक्सीसाइक्लिन भी मिल सकती है। और ये कुछ ब्रांड्स जो हैं हमने आपको दिखाए हैं डेमो के लिए, वैसे और भी ब्रांड्स के साथ ये दवाइयाँ आती हैं। तो आपको सिंपली जो है वो जेनरा नेम देखना है। ये देखिए जेनरा नेम सेम रहता है हमेशा। ये है हमारा टेट्रासाइक्लिन, हर एक पे लिखा हुआ है। वैसे ही डॉक्सीसाइक्लिन भी आपको देखने को मिल जाएगा, ये एक जेनरिक नेम होता है मेडिसिन का। तो टेट्रासाइक्लिन और डॉक्सीसाइक्लिन को आपको कभी भी दूध के साथ नहीं लेना है। ऐसा क्यों है यही हम बताएंगे आपको। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं टेट्रासाइक्लिन यूज़ कहाँ पे होती है, इसका प्रयोग कहाँ पे होता है। तो ये इन्फेक्शियस डिजीज़ के लिए यूज़ होती है, जैसे कि निमोनिया। अगर रेस्पिरेटरी ट्रैक, ट्रैक की कोई इन्फेक्शन है, सांस लेने वाला जो सिस्टम होता है, अगर वहाँ पे कोई आपको दिक्कत है तो वहाँ पे भी ये एंटीबायोटिक यूज़ होती है। वैसे ही अगर आपको आइज़ में कोई दिक्कत है या फिर स्किन में कोई दिक्कत है, वहाँ पे भी ये मेडिसिन जो है यूज़ की जाती है, ये वाली एंटीबायोटिक यूज़ की जाती है। वैसे ही लिम्फेटिक हो गया, इंटेस्टाइनल ट्रैक में अगर कोई इन्फेक्शन है वहाँ पे भी यूज़ होती है, और जेनिटल ट्रैक पे कोई इन्फेक्शन है वहाँ पे भी आपकी ये मेडिसिन यूज़ होती है। यूरिनरी सिस्टम में भी ये अगर कोई इन्फेक्शन हो वहाँ भी टेट्रासाइक्लिन यूज़ की जाती है। बढ़ते हैं नेक्स्ट, जो हमारा क्वेश्चन ये रहता है कि हमें दूध के साथ ये मेडिसिन क्यों नहीं लेनी है। तो इसमें जो है वो पॉलीवैलेंट होती है, ये केमिस्ट्री की टर्म है। इसमें टू बॉन्ड्स जो है होती हैं, ये इसकी बैलेंसी टू होती है, जिसकी वजह से ये है, ये जो है ये कैटाइन जो होते हैं, पॉजिटिव आयन जो होते हैं, उनके साथ मिलकर एक कम्प्लेक्स बना देती है, एक कम्प्लेक्स ऐसा बना देती है जो हमारी बॉडी में एब्जॉर्ब नहीं हो पाता, और उसकी वजह से जो दवाई का असर होता है, जो उसका डिज़ायर्ड जो हमें असर चाहिए होता है वो हमें नहीं मिल पाता, और दवाई जो है वो वेस्ट चली जाती है, उसकी जो डोज है वो वेस्ट चली जाती है। तो इसीलिए हमें इन दवाइयों को कभी भी दूध के साथ नहीं लेना चाहिए। देखेंगे नेक्स्ट, तो नेक्स्ट हम देखेंगे कि नॉरफ्लॉक्सिन और सिप्रोफ्लॉक्सिन जो है और ओफ्लॉक्सिन जो है, इन तीनों जो, ये तीनों जो एंटीबायोटिक्स हैं इनको भी हमें कभी दूध के साथ नहीं लेना है। इनका भी सेम ही फंडा है, क्योंकि ये भी जो है रिएक्ट करके ऐसे कम्प्लेक्सेस बना देते हैं और हमारे बॉडी में ये एब्जॉर्ब नहीं हो पाते, हमारी बॉडी में पच नहीं पाते और हमारे जो ब्लड स्ट्रीम के थ्रू जो है उसका कोई असर नहीं दिखता हमें अगर हम इसको दूध के साथ लेते हैं। तो इस वजह से हमें इन एंटीबायोटिक्स को भी दूध के साथ कभी नहीं लेना है। तो अगर देखा जाए तो नॉरफ्लॉक्सिन डाइजेस्टिव ट्रैक की अगर कोई इन्फेक्शन हो, अगर हमारे पाचन तंत्र की कोई इन्फेक्शन हो तो वहाँ पे भी यूज़ करते हैं। अगर यूरिनरी ट्रैक की इन्फेक्शन हो तो वहाँ पे भी यूज़ किया जाता है। वैसे ही सिप्रोफ्लॉक्सिन और ओफ्लॉक्सिन भी जो है उनका भी जो है यूज़ सेम रहता है। उनको भी जो है हम रेस्पिरेटरी ट्रैक की इन्फेक्शन में भी यूज़ करते हैं, स्किन आइज़ वगैरह की इन्फेक्शन में भी यूज़ करते हैं और यूरिनरी ट्रैक की इन्फेक्शन में भी यूज़ करते हैं। तो इसके बाद ये तो हमने बात की कर ली अभी तक एंटीबायोटिक्स की, जो कि हमें दूध के साथ नहीं लेनी है। नेक्स्ट हम बात करेंगे कुछ ऐसी मेडिसिन की जी इनकी थोड़ी क्लास अलग है और इनका जो यूज़ है ये भी कुछ अलग पर्पज़ के लिए किया जाता है। तो इसमें आती हैं एटीड्रोनेट और राइजीड्रोनेट। तो ये दो जो हमारे पास मेडिसिन होती हैं इस इस तरह की हमें पैकेजिंग में ये देखने को मिलती हैं। जैसे कि ये इस तरह की पैकेजिंग में हमें देखने को मिलती हैं, आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे ये वाली जो पैकेजिंग है, ये वाली पैकेजिंग ये आ गई एटीड्रोनेट की और वैसे ही ये आ गई नेक्स्ट रेजिड्रोनेट की। तो ये दो तरह की पैकेजिंग में आते हैं और अलग अलग ब्रांड की तरफ से आते हैं। तो इसका भी आपका जो है जेनरिक नेम देखना है आपको, एटीड्रोनेट और राइजीड्रोनेट। तो इन मेडिसिन का आखिर यूज़ कहाँ पे होता है? तो इनका यूज़ हो जाता है पैगेट्स डिजीज़ होती है, हमारी बोन्स की डिजीज़ होती है, हड्डियों में ये डिजीज़ होती है। तो इसकी वजह से क्या होता है, हमारी जो हड्डी हैं वो बहुत ही नर्म हो जाती हैं, बहुत ही वीक हो जाती हैं, जिसकी वजह से उनके टूटने का ख़तरा रहता है और उस जगह पे हम इन मेडिसिन को यूज़ करते हैं। तो बहुत सारे जो पेशेंट्स होते हैं वो कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि डॉक्टर जो भी मेडिसिन बोन्स के लिए देते हैं उनको बोलते हैं कि ये दूध के साथ लेनी है, मगर ये जो दो मेडिसिन है इनको दूध के साथ नहीं लेना है। और ये मेडिसिन ज़्यादातर हफ्ते में एक बार दी जाती हैं या फिर दो वीक्स में एक बार एक टैबलेट ली जाती है। तो आपको कभी भी कंफ्यूज नहीं होना है। जब भी आपको इनमें से कोई भी डॉक्टर दवाई प्रिस्क्राइब करता है या फिर आप केमिस्ट की शॉप से ख़रीद के लाते हैं तो आपको इसको दूध के साथ नहीं लेना है, बल्कि आप सिंपल पानी के साथ ले सकते हैं। I hope इस वीडियो को देखने के बाद आपका ये डाउट क्लियर हो गया होगा। अगर आ, अभी भी आपका कोई डाउट होगा, अगर आप किसी टॉपिक पे वीडियो चाहते हो तो आप हमारे साथ कमेंट सेक्शन में बोल सकते हो कि हमें सर इस टॉपिक पे वीडियो चाहिए, तो नेक्स्ट टाइम हम उस टॉपिक पे वीडियो लाने की पूरी कोशिश करेंगे। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और साथ साथ में चैनल को सब्सक्राइब भी करें ताकि आने वाली न्यू वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल पाए। धन्यवाद।